हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका YouTube channel study with tiger. दोस्तों, यदि आप इस चैनल पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस बेल आइकन, जिससे आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहे। दोस्तों, आज मैं आपको चिन्ह, ठीक है, उसके बाद मुद्रा चिन्ह और आकृतियाँ, ठीक है, फिगर, इसके चिन्ह के बारे में मैं आज आपको पूरा वीडियो दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर देख लीजिएगा और लास्ट में मैं आपको, ठीक है, बताऊंगा स्क्वायर वगैरह का, देखते हैं यदि टाइम मिलेगा तो मैं आज ही आपको स्क्वायर भी बता दूंगा और क्यूब, ठीक है, इसको आपको लिखा दूंगा, आप इसको नोट कर लीजिएगा और वीडियो को दो तीन बार आप प्ले करके देखेंगे तो आपको याद भी हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है, सबको याद हो जाता है, आप लोग परेशान ना होइएगा। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं चिन्ह, निशान, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस का निशान आप जानते ही होंगे, ठीक है, प्लस का निशान कैसे होता है, तो ये जो होता है प्लस का निशान, इसको क्या कहते हैं हम, जोड़, जोड़ या इसको कहेंगे एडिशन, ठीक है, या प्लस, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिएगा, नोट कर लेंगे तो आपको इन फ्यूचर, ठीक है, याद रहेगा, ठीक है। एक नोट्स बनाते चलिए आप लोग। फिर आप क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस, घटाओ, ठीक है, तो ये घटाओ जो होगा उसको हम क्या कहेंगे, सब्सक्रिप्शन, सब्सट्रैक्शन और माइनस, तो इसको आप लिख लीजिएगा, ठीक है, सब्सट्रैक्शन और माइनस। फिर हम क्रॉस, इसको हम क्या कहेंगे, गुणा कहेंगे या मल्टीपल, मल्टीप्लिकेशन और इनटू, इनटू भी कहेंगे इसको, ठीक है, मतलब। फिर ये हो जाएगा हमारा भाग, ये होगा भाग का निशान, ठीक है। इसको हम क्या कहेंगे, भाग को क्या कहते हैं, डिवीज़न, डिवीज़न कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, इस निशान को पूछ लिया जाए तो क्या है, ये बराबर है, क्या है, बराबर या समान, इसको क्या कहेंगे, इंग्लिश में कहेंगे इक्वल टू, ठीक है, बराबर या समान, तो इसको हम इंग्लिश में कहेंगे इक्वल टू, ठीक है। और ये जो निशान होगा इसको हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे बराबर नहीं, क्या कहेंगे, बराबर नहीं, मतलब नॉट इक्वल टू, ठीक है, नॉट इक्वल टू। उसके बाद एक ऐसे डंडा खींच दिया जाए, इसको क्या कहेंगे, एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है, इसको क्या कहेंगे, एब्सोल्यूट वैल्यू या निरपेक्ष मान, निरपेक्ष ठीक है, मान, ये हो जाएगा निरपेक्ष मान, ठीक है। उसके बाद जो निशान आएगा वो आएगा दो डंडा, ठीक है। तो ये दो डंडा जो होगा इसको हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे समांतर, मतलब पैरेलल, समांतर। कोई भी समांतर रेखा जब पढ़ाई जाएगी तो उसमें आपको समानांतर जो होगा, ठीक है, समानांतर, तो इसको क्या कहेंगे, पैरेलल, ठीक है। असमांतर, यदि इसी को हम असमांतर, ये असमांतर कहेंगे, ठीक है, असमांतर। अब ये देखिए इक्वल टू और ये देखिए दोनों सेम जैसी रेखाएं हैं, लेकिन ये छोटा बनेगा थोड़ा, ये बड़ा बनेगा, बस यही अंतर रहेगा, ठीक है। तो असमांतर रेखा जो होगी वो बड़ा थोड़ा बनेगा, ठीक है। इसको कहेंगे नॉट पैरेलल टू, ठीक है, नॉट पैरेलल टू। इसको सब आप लिखते चलिएगा, ठीक है, तभी आपको फायदा देगा। उसके बाद आइए रेखा कोष्ठक, ऐसी एक रेखा खींच देंगे तो इसको हम क्या कहेंगे, रेखा कोष्ठक, मतलब बार ब्रैकेट, बार लगा देते हैं किसी संख्या के ऊपर बार, तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहेंगे रेखा कोष्ठक, ठीक है। तो ये रेखा कोष्ठक होता है। उसके बाद आएगा छोटा कोष्ठक, तो ये ऐसे बन जाएगा, तो ये हो जाएगा छोटा कोष्ठक, छोटा कोष्ठक, मतलब ये सब क्या है, ये सब ब्रैकेट है, तो ये हो जाएगा सर्कुलर ब्रैकेट। इंग्लिश में क्या कहेंगे इसको, सर्कुलर ब्रैकेट कहेंगे। फिर ये आएगा मझला, मझला कैसे बनता है, ये ऐसे बनता है, मझला ब्रैकेट ये ऐसे बनता है, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, मंझला कोष्ठक, मंझला कोष्ठक। इसको क्या कहेंगे, सर कुरली ब्रैकेट, ठीक है, कुरली ब्रैकेट। फिर बड़ा ब्रैकेट, बड़ा ब्रैकेट, बड़ा कोष्ठक, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट, ठीक है, स्क्वायर ब्रैकेट। फिर आएगा आपका ये, इसको क्या कहेंगे, पॉइंट, बिंदु, क्या कहेंगे, एक बिंदु है, ये पॉइंट है। डबल लग गया तो इस निशान को क्या कहेंगे, इसको कहेंगे अनुपात, ठीक है, ये हो जाएगा आपका अनुपात। अब इसी में चार लगा दिया जाए, चार बिंदु ऐसे, तो इसको क्या कहेंगे, समानुपात, क्या कहेंगे, समानुपात। इसको क्या कहेंगे, समानुपात, प्रोपोर्शन, ठीक है, प्रोपोर्शन। आर सो इज, चूंकि, चूंकि इसलिए आपने पढ़ा होगा, ठीक है।
अब यहाँ पे आपको चूंकि, चूंकि ऐसे लिख दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा आपका, चूंकि हो जाएगा, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, बिकॉज, ठीक है। फिर इसलिए, ये हो जाएगा इसलिए, ठीक है। तो देयर फॉर इसको कहेंगे, देयर फॉर इसलिए। प्रति, प्रति मतलब कितने रुपए लीटर प्रति होता है नहीं, जैसे लिख दिया जाता है उसका रेट इतने रुपए प्रति लीटर है ना, तो ये जो होता है वो प्रति का चिन्ह होता है, मतलब पर, पर, ठीक है। और ये निशान जो होगा वो परसेंटेज हो जाता है, प्रतिशत, प्रतिशत मतलब ये परसेंटेज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है ये, ये डायरेक्ट, ये कैसे होता है, ये क्या है बताइए, इसको क्या कहेंगे, ये होता है अनुपाती, अनुपाती, ठीक है, मतलब वेरियस एज। और ये कौन सा निशान है, इस निशान को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं अनंत, इन्फिनिटिव, अनंत, ठीक है, इनफाइनाइट, ठीक है। ये क्या है, इस रेखा को तो आप जानते होंगे, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, न्यूनतर, न्यूनतर, इसको लेस देन भी कहते हैं, ठीक है, न्यूनतर या लेस देन, ठीक है। इसका उल्टा बना दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा, अधिकतर। इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, ग्रेटर देन, अधिकतर को क्या कहेंगे, ग्रेटर देन, ठीक है। अब यदि ये बन जाए, ठीक है, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे न्यूनतर नहीं, क्या कहेंगे, न्यूनतर नहीं, ठीक है, मतलब नॉट लेस देन। यदि ये पूछा जाएगा नॉट लेस देन कहा जाएगा तो ये वाला निशान बन जाएगा, न्यूनतर नहीं। नॉट ग्रेटर देन या इसको ऐसे बना दिया जाए तो क्या हो जाएगा, अधिकतर नहीं, अधिकतर नहीं। यदि आपसे कहा जाए किसी चीज को तो अधिकतर नहीं, ठीक है, कि ये इसकी से अधिक नहीं है, मतलब ये वाला निशान आप तुरंत बना दीजिएगा, ठीक है। फिर आपका निशान जो आता है वो इस टाइप का बन के आता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है, न्यूनतर या बराबर, क्या हो जाएगा, न्यूनतर या बराबर, ठीक है, ये न्यूनतर या बराबर हो जाएगा। और इसका उल्टा बना दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा, अधिकतर या बराबर, अधिकतर या बराबर, ठीक है, ये हो जाएगा। इसको greater than or equal to भी कहेंगे। उसके बाद आता है वर्गमूल। ये ऐसे निशान बना दिया जाए तो ये क्या हो जाएगा, वर्गमूल, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका घनमूल। इसको क्या कहेंगे, स्क्वायर रूट कहेंगे। इसको क्या कहेंगे, क्यूब रूट। और ऐसे निशान बना दिया जाए तो इसको क्या कहेंगे, कोण कहेंगे। क्या कहेंगे, एंगल, ठीक है। ये क्या हो गया, कोण हो गया। कोण के बाद आएगा फिर समकोण, ऐसे कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, राइट एंगल, मतलब समकोण। इसको क्या कहेंगे, सम, इसको कहेंगे समकोण, ठीक है। उसके बाद आएगा ये क्या होगा, ये आपका हो गया त्रिभुज, ठीक है, त्रिभुज, इसको कहेंगे ट्रायंगल, ठीक है। उसके बाद ये ऐसे बना दिया जाए तो इसको क्या कहेंगे, डिफरेंस, मतलब अंतर, ठीक है, ये अंतर हो गया, डिफरेंस हो गया। उसके बाद दो निशान ऐसे बना दिया जाए और इसको ऐसे कर दिया जाए तो इसको क्या कहेंगे, अधिकतर या न्यूनतर, ठीक है, क्या कहेंगे, अधिकतर या न्यूनतर, अधिकतर या न्यूनतर कहेंगे, ठीक है। फिर ये प्लस और माइनस एक साथ कर दिया जाए तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे जोड़ या घटाओ, या तो जोड़ो या तो घटाओ, ठीक है। और पहले माइनस कर देंगे फिर प्लस करेंगे तो ये हो जाएगा घटाओ या जोड़, ठीक है। एक निशान आपको कंप्यूटर में या अपना ईमेल आईडी वगैरह में लिखने में काम आता है तो उसको क्या कहते हैं, ऐसे रहता है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, एट द रेट ऑफ। ये सब निशान के बारे में भी एक क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये निशान कौन सा होगा, तो ये हो जाएगा एट द रेट ऑफ, ठीक है। फिर ये ऐसे बनेगा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाता है अल्फ़ा, क्या हो जाता है? अल्फ़ा ऐसे बनाया जाता है, ठीक है। इसका मैं एक अपने टेलीग्राम पे इसका एक फ़ोटो डाल दूंगा, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेके, तो वो आप वहाँ से सही डायरेक्शन में देख लीजिएगा, ठीक है। अल्फ़ा हो गया, फिर या वीडियो के लास्ट में भी मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। ये आपको बीटा हो जाएगा, ठीक है, बीटा। फिर गामा आपको ऐसे बनाया जाता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका गामा। डेल्टा, डेल्टा ऐसे बनता है डेल्टा, और एक डेल्टा त्रिभुज को भी कहते हैं, ठीक है। एप्साइलन क्या होता है? एप्साइलन बिल्कुल ई जैसा होता है, ई जैसा, ठीक है। स्मॉल में ई जो होगा वो क्या होगा? एप्साइलन। इसको आपको नोट करके रखना पड़ेगा, ठीक है। नोट नहीं करेंगे तो फिर बेकार है आपके पढ़ने का, ठीक है। तो इसका एक नोट्स बना लीजिएगा। फिर आपको जीटा, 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 तो ये बिल्कुल जेड जैसा रहेगा, लेकिन इसको हम ऐसे करके ऐसे कर देते हैं, तो ये क्या हो जाता है? जीटा, ठीक है, ये जीटा हो जाएगा आपका। फिर आपका हो जाएगा ईटा, ईटा बिल्कुल ऐसे कर देंगे तो ये हो जाएगा ईटा, जीटा हो गया ऊपर, ईटा हो गया, ठीक है। फिर आपका थीटा आता है, थीटा ऐसे बनता है, तो ये हो जाएगा आपका थीटा, ठीक है, ये थीटा हो गया। फिर कप्पा, तो स्मॉल के जो रहेगा, स्मॉल के, तो ये हो जाएगा कप्पा, ठीक है, तो ये स्मॉल के जो रहेगा वो कप्पा हो जाएगा, ठीक है। लैम्डा, तो लैम्डा ऐसे करके ऐसे होता है, तो ये हो जाता है लैम्डा, ठीक है। म्यू, म्यू का निशान जो होगा वो ऐसे करके ऐसे होगा, ठीक है, इसको क्या कहेंगे? म्यू। न्यू, न्यू जो होगा वो ऐसे करके ऐसे हो जाएगा, ठीक है, तो वो हो जाएगा न्यू, ठीक है। जाई, जाई कैसा होता है? तो ये बिल्कुल Hindi का उल्टा सिक्स होता है, ठीक है, ये होता है जाई। ओमे, ओम, ओमाइक्रॉन, ओमाइक्रॉन में ओ जैसा, ओ जैसा छोटा सा बना देंगे तो ये क्या हो जाएगा? ओमाइक्रॉन, ओ माई क्रॉन, ठीक है, ओमाइक्रॉन। और पाई तो आप जानते ही हैं, ऐसे कर दो तो ये हो जाएगा पाई, ठीक है। रो, रो क्या होता है, पी जैसा होता है, स्मॉल पी, ठीक है, ऐसे बना देते हैं तो ये हो जाता है रो, ठीक है। रो के बाद आएगा सिग्मा, तो सिग्मा बिल्कुल एन जैसा होता है, ठीक है, ये एन जैसा सिग्मा होता है, ठीक है, सिग्मा। और एक सिग्मा का निशान जो होता है वो ऐसे भी बनाया जाता है, ठीक है, तो सिग्मा ही हो जाता है, ठीक है। उसके बाद टॉ, टा जो होगा वो बिल्कुल एक तो टी जैसा होगा और एक ऐसे करके ऐसे हो जाता है, तो ये हो जाता है टॉ, इसको टॉ कहते हैं। अपसाइलन, अपसाइलन कैसा होता है, तो ये ऐसे करके ऐसे होता है अपसाइलन, ठीक है, अपसाइलन। फाई, फाई तो आप जानते हैं, जैसे थीटा होता है उसको बड़ा कर दो तो ये फाई बन जाएगा, ठीक है। फिर चाई, चाई एक्स टाइप का होता है, ठीक है, ये ऐसे करके होगा और ऐसे होगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा चाई। फिर साई, साई भी आप पढ़े होंगे, साई ऐसे होता है, साई, ठीक है। ओमेगा, तो ये डब्लू जैसा रहेगा, ये ओमेगा हो जाएगा, ठीक है, ये ओमेगा हो जाएगा। फिर आयोटा, तो आई जैसा रहेगा, ये आई जैसा रहेगा तो आयोटा हो जाएगा, ठीक है, ये आयोटा हो जाएगा, ठीक है। अब आता है मुद्रा चिन्ह के बारे में बता देते हैं आपको, ठीक है, मुद्रा चिन्ह, तो इंपॉर्टेंट मुद्रा चिन्ह आपको जानना चाहिए, ठीक है। डॉलर, डॉलर का निशान कैसे बनता है, ये सब एक बार पूछा चु-, जा चुका है, एसएससी वगैरह में आ चुका है। तो ये डॉलर का निशान जो होता है, ये इसको क्या कहेंगे, अमेरिकी डॉलर, अमेरिकी डॉलर ये होता है, ठीक है, अमेरिकी डॉलर। ब्रिटिश पाउंड जो होता है स्टाइलिन, ठीक है, उसको हम कैसे बनाते हैं, तो ये ब्रिटिश पाउंड है, ऐसे रहेगा, ठीक है, तो ये हो जाता है ब्रिटिश पाउंड।
ब्रिटिश पाउंड स्टर्लिंग, ठीक है। यूरोपियन यूरो, इसका कैसे होता है? ये इस टाइप से बनता है, यूरोपियन यूरो का, ठीक है। ये इसको क्या कहेंगे? यूरोपीय यूरो, ठीक है। जापानी येन का क्या कहेंगे? तो ये बिल्कुल वाई टाइप का रहेगा और नीचे एक ऐसे रहेगा, ठीक है। तो ये इसको क्या कहेंगे? जापानी येन, ठीक है। और भारतीय रुपया का निशान तो आप जानते ही हैं, ऐसे रहेगा, ऐसे रहेगा और एक ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा भारतीय रुपया, इंडियन रुपीज़ का ये निशान होता है। अब आकृतियाँ थोड़ा आपको मैं बता दे रहा हूँ आकृतियों के बारे में, ठीक है। ये हो जाएगा आपका फिगर, ठीक है। तो आकृतियों में आपको मैं जो इम्पोर्टेंट है वही मैं बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ट्रायंगल मतलब त्रिभुज, इसको क्या कहेंगे? त्रिभुज। इसको क्या कहेंगे? वर्ग। इसको स्क्वायर भी कहेंगे। इंग्लिश में आपको नोट करना है तो नोट कर लीजिए स्क्वायर, ठीक है। फिर ये आपको लंबा लंबा लिख दिया तो ये क्या हो जाएगा? आयत। इसको क्या कहेंगे? रेक्टेंगल, ठीक है। उसके बाद आपका जो आएगा वो पतंगाकार जो रहेगा, ये बिल्कुल पतंग के आकार का रहेगा, इसको कहेंगे पतंगाकार। पतंगाकार इसको हम डायमंड भी कहेंगे, ठीक है। उसके बाद एक गोल गोल बनेगा तो इसको हम क्या कहेंगे? वृत्त कहेंगे, ठीक है, सर्कल। अंडाकार जो बनेगा ये अंडाकार हो जाएगा, इसको कहेंगे ओवल।
फिर ये आपका जो बनेगा वो तारा टाइप का बन जाएगा, स्टार। और ये जो होगा वो आपका चाप या अर्धचंद्र, ठीक है। तो ये इतने आपका होता है, ठीक है। तो मैं एक आपको इसका फ़ोटो खींच के इसमें डाल दूंगा, वहाँ पे आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा और उसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। मान लीजिए नहीं समझ में आ रहा है तो आप लास्ट में मैंने इसीलिए वीडियो में डाल भी दिया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख के एक बार इसको देख लीजिएगा, ठीक है। मैंने सारा आपका ये मैं लगा दूंगा, जितने भी मैंने मुद्रा चिन्ह, आकृतियाँ और चिन्ह, इसके मैं एक फ़ोटो स्क्रीनशॉट इस पर लगा दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर नोट कर लीजिएगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही। यदि ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपने मित्रों को भी शेयर करिए, ठीक है। Thank you friend for watching my video. जय हिंद, जय भारत।